हेलो स्टुडेंस वेलकम बैक तो मैं चेनल तो आज हम क्लास टेन का हिस्ट्री चाप्टर वन जो कि आसाम स्टेट पोर्ट का कोर्स है उसके सिक्स्ट पार्थ के बारे में पढ़ने वाले हैं आज हम स्वादेशी मूपमेंट जो है और इंडिया नेशनल कॉंग्रेस का जो फर्मेशन से इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे जैसे कि आप लोग जानते हैं कि स्वादेशी मूपमेंट जो है वो अवर्डिन नैशन्स अल्रेडी स्टार्ट हो गया था जहाँ पर सुरें चंद्रनाथ बेनार जी, बीपिन चंद्रपोल, अर्विंद घुष, अश्विनी कुमार दत्त जैसे बहुत सारे इंटिलेक्टिवल लीडर्स जो है इंडिया नेशनल कॉंग्रेस के थ्रू वो लोग उनाइट हुए जस्ट तु स्टैन बिफोर दे ब्रिटिस एगेंस्ट पार्टिशन बेंगल तो दिवरिंग 1885 जो नेशनल कॉंग्रेस है वो मैंली कंसेंट्रेट कर रहा था सोशल और एकोनोमिक डेपलोप्मेंट के उपर लेकिन जैसे ही पार्टिशन बेंगल शुरू हुआ तो वो लोग अपने आपको इस्टाबलिस किया एक बीक नेशनलिजम का जो मूब्मेंट है उसको बड़ा और कर सके और ब्रिटिस के एगेंज पर वो लोग खरा रहे सके जो 19th annual session held किया था 1903 में मादरास में अंदर प्रेसिदेंशिव ओफ लाल मोहन गोश जो की इंदियान नेशनल कॉंग्रेस का प्रेसिदेंट था उसने गवर लाला लाजपत राय और गोपल कृष्ण गोगले जो है इंप्लिमेंटेशन से पहले लंडन भी पहुँच गया था 6 जुलाई 1905 को और वो लोग रिप्रेसेंटेशन दिया था on behalf of national congress just to give up the plan of partition of Bengal by British government उन लोगोंने petition भी submit किया था जो की एक sign किया गया था people of Bengal से ताकि वो लोग जो partition है उसका implementation को रोक सके इसके बाब जोड़ भी इतना opposition करने के बाब भी जो partition of Bengal था उसको implement किया गया इसके against में जो इंडिया नेशनल कॉंग्रेस है उसने भी एक strong stand लिया against a partition इसके बाद 6 साल तर इस तरीके से स्वाड़िसी मपेंट होने के बाद result में ultimately उन लोगों को partition of Bengal जोहां उसको compile किया गया to go for unification of government sorry unification of Bengal in 1911 को ये जो एक बड़ा सा incident था उसने एक opportunity create किया Indian people के उपर में just to unite for freedom हमारे आजादी के लिए एक साथ होने का एक platform बना दिया ताकि हम लोग अपना खुद का self government यानि जो स्वाराज है हम प्राप्ट कर सके या तकि Indian National Congress ने एक central force की तरह भी काम किया next part में हम परेंगे anti movement action of the government इस movement के against government ने किस तरह किस action गया इसके बार में हम इस point परेंगे जो British government है वो expect कर रहा था कि जो moderate group of leaders है Congress का वो जो partition of pangle है इस issue पर उन लोगों का support करें इसी वज़े से उसने जो loyal leaders है Lord Garzan का उसको various titles डिया post डिया medals विगरा दिया लेकिन जो moderate Congress जो है उन लोगों को जब offer डिया गया था post of judge, high court, member of British Parliament, member of viceroy council etc इस तरीके का support पाने के लिए ताकि वो लोग जो partition of Bengal है उसके against पे खराना रहे और British का side दे लेकिन in spite of this policy जो Lord Garzan का जो policy है वो failed हो गया तो anti partition movement के against में step लेने के बाद जो title से post है वो create करने के बाद जो भी लोग एक साथ होकर इसका against भी खड़ा रहा जो इस तरीके का जो against हुआ ब्रिटिश के against में मतलब इस तरीके का जो Congress leaders जो है सुरेंदरनाथ बेनार जी जैसे गोपाल कृष्ण गोखले पार्टिशन ऑफ बेंगल के against में जब वो खरा रहा वो government के लिए एक ट्रप सेट कर दिया यहां तक कि जो बेपिन चंद्रपॉल जी है उसने हर एक लिडर को अपना जो title post ओनर डिया गया है British government को उसको return करने के भी request किया सबसे first में जो गोपाल कृष्ण गोखले जी है उसी ने अपना जो title है नाइट हूट जो दिया गया है title ब्रिटिश से उसको immediately उसने return कर दिया next part में हम परेंगे किस तरीके से स्वाधिशी movement ने contribution किया है तो स्वाधिशी movement नबर वान पर ही है स्वाधिशी movement जो है इंडिया जो political knowledge जो है regarding mass movement इंडिया को एक opportunity दिया सीखने के लिए ताकि majority of the people जो है एक साथ होकर एक common cause के लिए एक mass movement लाकर वो लोग successful हो सके एक platform उन लोगों ने create कर दिया और दूसरी तरफ जो इंडिया नेशनल कॉंग्रेस है एक inception फॉर्म किया एक belief फॉर्म किया कि peaceful demand से भी इंडिया का development ला सकते हैं जो partition of Bengal है उसने एक outlook में changes भी लाया स्वाडिसी movement की विज़े से realize हुआ है कि जो इंडिया का progress जो है वो possible है only through the mass struggle यानि एक साथ एक जुट होकर अगर काम किया जाता है तभी यह successful होगा बुलकर उन लोगों को एक realization दिला दिया भरूसा दिला दिया नमबर थ्री point पर है जो viceroy का declaration था post of the viceroy वो administration and exploitation जो है वो मतलब एक हाथ से दूसरे हाथ में जाएगा तो इस तरीके का rain over हो गया यह arrogance जो है empirical rule जो है इस तरीके का जो rule है उसने determination create किया इंडियन के उपर और उन लोगों ने foreign goods को boycott किया और local goods जो है यानि local हमारे देश में ही बनाए हुआ जो सामान है उस तरीके का इस्तमाल करने लग गया और अपना ही industry खरा करने लग गया इसी वज़े से स्वादेशी movement जो है उसको हमेशा ही history में remembered किया जाएगा for the economic and industrial development of India यह पहला step है number four point पर यह है कि इंडियन जो है उसको एक privilege मिला मतलब से विधा मिला through स्वादेशी movement एक sense of nationalism जो उसने हिला दिया इंडिया को और compelled किया कि इंडियन नेशनल कॉंग्रेस for the first time वो लोग अपना स्वाराज दिमान करें आजा दी कलकाटा सेशन में कलकाटा जो सेशन हुआ था 1906 under the president of दादा भाय नारूजी उन लोगोंने दिमान किया कि हमारा जो इंडिया है उसको भी स्वाराज मिले जो स्वादसी मुब्वेंड है उसने सिप पूरुषों को ही नहीं नारियों को भी एक रक्या मास मुब्वेंड में दो इंसिडेंट यहाँ पे ग्रेट रोल प्ले किया रिगारिंग दिस जो बेंगली है प्रोविंस का हर एक जो फैमिली है बेंगली प्रोविंस का वो ओन फर्स्ट ऑन दा फर्स्ट ऑन दा दे विन प्रोफुल्ल चक्की वस एक्जिगूट टेट उन लोगोंने फास्ट किया जब फास्ट मतलब की ब्रत रखा मतलब नहीं जो खाना बना नहीं जो खाता है फास्टिंग करता ह इस तरह के से फास्ट किया जब प्रोफुल्ल चक्की को एक्जिगूट किया गया तो यह कीचेन का लोगडाउन हुआ यहापर हम बोल सकते हैं कि जितना भी मादर्स है उन लोगोंने मौन किया उस दिन मादर्स मतलब मात्रिया जो ओरत हैं उन लोगोंने एक जुट होकर उसको सार्प क्रिटिजिश्यम करने के उपर उन लोगों उसको जब पनिश्टर किया गया तो जो भवनेश्वरी देवी जो है उसका जो मदर है बुपेंद्र नाद दत्त जी का भवनेश्वरी जी ने एक वोमन को एक साथ मिला कर एक मैश वोमन क्रिएट किया इस तरीके से उसका जो टेंडेंशी है रेस्टो रेजोर्ट किया वाइलेंट मुवमेंट को जो वाइलेंट मुवमेंट ओकर किया था इन सम सेक्षिन ओप एक्टिविटीज तो यहाँ पर एक आम मुवमेंट का जनम ले स्वाधिसी मुवमेंट तो यह जो डिशिशन है दिशिशन तू रिपेल दा पार्टिशन जो था clearly show किया गया था जब partition of bengal किया गया था clearly देखा गया था कि वहाँ पे बहुत सारा discontainment था British government के उपर में लेकिन जो success story of Swadasi movement का जो success part था वो यह था कि Indians लोगों को excited join होकर strengthen होकर Indian freedom struggle के लिए वो लोग एगेंस में खरा रहा जिसका leader था महत्मा गांदी जी और the success of anti-government partition movement जो था वो हमेशा ही Indian history में वो एक event successful event रहा है जो कि Indian history में एक freedom struggle के तोर पर यह एक success यह पर lastly last line आप देख सकते हैं the success of anti-partition movement हमेशा ही एक important event रहेगा Indian freedom का जो struggle है इसमें तो lastly हम लोग यह देख सकते हैं कि हम लोगों का जो Indian में struggle movement जो creation हुआ था unity के वज़े से ही हम लोग successful हो पाया मतलब जितना भी caste religion है सब लोग एक जूट होने के से हम लोगों का हमेशा ताकत बरता है हमेरे social science में यह सब history में हम लोग पहले से हम लोगों ने देखा है कि unite होने के बाद ही successful हो सकता है तो यह chapter में हम लोगों का यह last part था तो पहले का जो part का जो वीडियो से आप आगे देख सकते हैं मैंने हर एक section का अलग-अलग part दिया है आप पहले का वीडियो से देखिए और समझे यह chapter 1 का ending part है अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो like कीजिए, subscribe कीजिए और bell icon को दबाएए ताकि आगे का जो notification है आपको time पे मिल जाए वीडियो को अन तक देखने के लिए धन्यवाद